छत्तीसगढ़ के दल्लीराजहरा में नीट री एग्जाम के लिए सेंटर बनाया गया है। जो छात्र हैं वो पहुंचना शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर कुछ छात्र हैं, उनसे पूछते हैं कि आखिर पिछला जो एग्जाम है वो क्यों कैंसिल कर दिया गया था। ये बताइए कि पिछले एग्जाम में क्या समस्या हुई थी बालोद में आप लोगों को?
हम लोग को पहले ना अ, जैसे कि दो बजे एग्ज़ाम स्टार्ट होता है ना, तो उस उस टाइम पे हम लोग को दो पेपर दिए गए थे। उसमें बोला गया था कि दोनों में से एक बनाना है सबसे पहले, फिर उसके बाद एक दो मिनट बाद फिर आए और फिर बोले कि इनमें से वो दूसरा वाला बनाना है। और उन लोगों ने दरअसल में वो वाला ला लिए थे जो बैकअप के लिए जो रखाया होता है ना कि अगर पेपर लीक हो जाए या फिर और कुछ भी जो मतलब कि डिस्क्रिपेंसी या फिर जो कुछ भी हो जाए ना, तो उसमें अगर उस केस में उसको यूज़ किया जाता है, एक और जो सेट होता है उसको, तो हम लोग को दोनों ही दे दिए थे।
कितना, कितना टाइम बर्बाद हुआ था उसके कारण?
इसमें ना चालीस से पैंतालीस मिनट हम लोग के इसमें बर्बाद हो गए थे पूरे। फिर उसके बाद उ, उसी पाँच से दस मिनट में ना मतलब कि चालीस मिनट होने के बाद फिर हम लोग को दो तीन बार फिर बोले कि ये नहीं ये पेपर बनाना है या फिर ये पेपर बनाना है ऐसे करके, तो उसमें लगभग चालीस से पैंतालीस मिनट उसमें हम लोग के बर्बाद हो ही गए।
अच्छा, और क्या नाम है तुम्हारा, कितने नंबर आए?
शिवम कुमार नाम है मेरा। वहाँ वहीं पे सेंटर था, बालोद आदर्श स्कूल, जो भी नाम याद नहीं है वहीं पे, और पाँच सौ छब्बीस नंबर थे, फाइव ट्वेंटी।
तो अभी ये बताओ कि अभी फिर से जो है पेपर लीक आ गया, उसके बाद जो है पंद्रह बच्चों के ग्रेस का मामला फंसा हुआ है। अभी तुमको दूसरे सेंटर दल्लीराजहरा में अभी एग्जाम देना है दो बजे से। तो ये बताओ, तैयार हो पूरे एग्जाम के लिए? कहीं ऐसा तो नहीं है कि बार बार एग्जाम देना पड़ रहा है, तुम परेशान हो रहे हो, तुम्हारे घर वाले परेशान हो रहे हैं?
सच कहूँ तो कोई भी परेशान होगा और ना मतलब कि कोई भी तैयार तैयारी ना कर ही नहीं सकता। ये ना एनटीए एग्ज़ाम लेता है और ये नीट का एग्ज़ाम है ये, और सभी को पता ही है कि बहुत बड़ा एग्ज़ाम है, तो उसको एक महीने, हम लोग को एक महीना भी कहाँ दिए गए थे, चार जून को रिजल्ट आ गया था, आज तेईस जून है, तो बहुत ही कम टाइम मिलता है इसमें ना तैयारी कोई कर ही नहीं सकता है, ये बहुत ही मुश्किल सी चीज़ है। और हम लोग को तो पता भी नहीं था ना एग्ज़ाम होना है करके, ये तो अभी जस्ट तेरह जून को आया, मतलब कि दस ही दिन मिले, दस दिन में दस दिन में तो कोई पाँच चैप्टर भी नहीं कर सकता, बहुत बड़े बड़े चैप्टर्स होते हैं।
मन में ऐसा चल रहा है क्या कि पिछले वाले से इस बार कठिन भी हो सकता है?
हाँ, ये लग रहा है ना, क्योंकि इन लोग को ना कट ऑफ तो कम करना ही है, क्योंकि पंद्रह से बीस बच्चों के अगर और भी ज़्यादा आ जाएंगे तो इन लोग को और परेशानी होगी, तो इसलिए मुझे तो लग रहा है कि ये लोग कठिन दे सकते हैं। मतलब
मतलब दिमाग में कई तरह की चीज़ें चल रही है, घर वालों के भी चल रही होगी।
हाँ।
इस बार ये लगा होगा कि बच्चा जो है सेलेक्ट हो जाएगा, अब फिर एग्जाम देना है तुमको।
हाँ।
तुम कहाँ से आई हो?
मैं बालोद से ही हूँ, सिवनी।
क्या नाम है?
उषा।
अच्छा, कितने नंबर आए थे तुम्हारे?
अ, मेरे इस बार फाइव नाइनटीन है, तो मतलब ऐसे होप था कि कॉलेज मिल जाएगा, बाकी वो ग्रेस मार्क्स का पूरा अभी वो चल रहा है। मतलब एक्चुअली हम मतलब टाइम मांगे थे कि जितना टाइम लॉस हुआ है, आधे घंटे का टाइम लॉस हुआ है तो हमको आधे घंटे दो। ले हम ग्रेस मार्क्स नहीं मांगे थे कोई, अगर अभी ग्रेस मार्क नहीं दिए होते तो अभी इतना चोचला नहीं होता यहाँ पे। तो फिर वही मतलब वहाँ पे भी ऐसे ही।
मतलब तुम लोगों को टाइम चाहिए था, ग्रेस मार्क के चक्कर में फिर से तुमको दोबारा एग्जाम देना पड़ रहा है, तो घर वाले भी परेशान हो रहे हैं।
हाँ है, अब ऐसे प्रिपेयर तो नहीं है एग्ज़ाम के लिए, ऐसे इतने कम टाइम में कैसे प्रिपेयर रहेंगे, कुछ हुआ भी नहीं है, मतलब ऐसे कोई होप नहीं लग रहा है कि मतलब इतना मार्क्स आ जाएगा, ऐसे कोई उम्मीद नहीं है।
मतलब इस बार ऐसा लग रहा है पिछली बार जो आए हैं उतना भी लाना मुश्किल पड़ेगा क्या?
हाँ, बहुत मुश्किल पड़ेगा। मतलब ऐसे फ्लो फ्लो में पढ़ते रहो तो ठीक रहता है। अब एक मंथ का गैप अचानक से फिर उसमें पूरा नहीं हो पाता है, हम प्रिपेयर नहीं है एग्ज़ाम।
घर वाले क्या बोले कि जाओ दो एग्जाम फिर से?
हाँ, अब बोले हैं एग्ज़ाम है तो दो ऐसे।
तुम कहाँ से आई हो?
बालोद।
अच्छा, ये बताओ कि पिछली बार एग्जाम में क्या समस्या हुई थी जो तुम्हारा सेंटर?
वहाँ भी पेपर को दे दिए थे फिर सील पैक था उसको निकालने में बहुत टाइम लगा दिए।
हम्म।
फिर एक सर आके बोले कि इसको नहीं इसको बनाओ। फिर
अच्छा, पेपर दे दिए थे तुम लोग, शुरू कर दिए थे?
थोड़ा देर बाद तो एक सर फिर आए बोले नहीं इसको बनाओ शायद ये थोड़ा आसान रहेगा बोले।
हाँ,
फिर एक और आए वो बोले ऊपर से कॉल आया है कि आप लोग दूसरा वाला बनाओ।
हम्म।
ऐसे ऐसे ही कर रहे थे।
तो आधे घंटे बर्बाद हो गए थे।
हाँ।
तो देख सकते हैं कि ये दल्लीराजहरा केंद्र है छत्तीसगढ़ के बालोद जिले का, और यहाँ पर री एग्जाम होना है नीट का। तैयारियाँ शुरू की जा चुकी है। 185 बच्चे जो है यहाँ पर एग्जाम में बैठेंगे। और इसके अलावा दंतेवाड़ा के जवांगा में भी एक सेंटर बनाया गया है जहाँ लगभग 417 बच्चे नीट के री एग्जाम में बैठेंगे। और अगर बात करूँ तो यहाँ पर छात्रों की जो मानसिक स्थिति है वो भी सही नहीं है। वो कह रहे हैं कि पिछली बार जो है बेहतर उन्होंने एग्ज़ाम दिया था, उन्होंने सोचा भी नहीं था कि आ, इस तरह से दोबारा एग्ज़ाम देना पड़ेगा। लेकिन इस सेंटर में जो है आ, लेट लतीफ़ एग्ज़ाम हुआ था, आधे घंटे का जो समय था वो छात्रों को नहीं मिल पाया था, इसलिए उन्हें ग्रेस मार्क दिया गया था। अब पंद्रह जो बच्चे हैं जिन्हें ग्रेस मार्क दिया गया था उनकी अभी जो है कुछ देर बाद जो है दोबारा नीट के जो री एग्ज़ाम है वो होंगे। कैमरा पर्सन होरीलाल के साथ जयप्रकाश त्रिपाठी, ABP news, बालोद।